Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हमारा टॉपिक है राजस्थान के महत्वपूर्ण व्यक्तित्व। तो कई पर्सनैलिटियों के बारे में हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, जिनके बारे में हम पहले थोड़ा बहुत जानते भी हैं। जब हमने किसान आंदोलन पढ़ा, उसके बाद हमने राजस्थान में प्रजामंडल आंदोलन जो है वह देखा, राजस्थान का एकीकरण देखा, ठीक है। जिन लोगों ने राजस्थान में जन जागृति फैलाने का कार्य किया, तो ऐसी ही पर्सनैलिटी के बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, नाम है विजय सिंह पथिक। तो इनके नाम से आप लोग पहले से ही जानते हैं इनको कि विजय सिंह पथिक जो कि बिजोलिया किसान आंदोलन जिन इसमें इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण रोल जो है अदा किया था, संस्थापक माने जाते हैं बिजोलिया किसान आंदोलन के। यहाँ तक ये वीर भारत सभा राजस्थान सेवक संघ के संस्थापक भी माने जाते हैं और इन्होंने बहुत सारे समाचार पत्रों के माध्यम से राजस्थान में जन जागृति फैलाने की महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो कुछ एक दो बातें और होंगी जो कि यहाँ पर मैंने लिख दी हैं, जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो चलिए देखते हैं विजय सिंह पथिक। इनका मूल नाम है भूप सिंह। तो इनका मूल नाम भूप सिंह था और ये भूप सिंह नाम से विजय सिंह पथिक जो है कब हुए थे? 1915 ईस्वी के लगभग जो है इन्होंने अपना नाम भूप सिंह से विजय सिंह पथिक रखा था। जन्म इनका अठारह ईस्वी में गुड़ावली बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनके पिता का नाम हमीर सिंह गुर्जर था और इनकी माता का नाम था कमल कुमारी, ठीक है। तो कई बार जो है जन्म के बारे में, माता पिता के बारे में जो है वो पूछ लिया जाता है। तो अठारह सौ सत्तावन की जब लड़ाई हुई थी तो उस समय इनके दादा जो थे इन्होंने भी अपना बलिदान किया था और इनके पिता जो थे इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सिपाही विद्रोह में योगदान दिया था और विजय सिंह पथिक को देश की आज़ादी में योगदान देने के लिए बहुत प्रभावित किया था। तो यहाँ पर इनको सबसे ज़्यादा जो है यहाँ क्रांति में जागरूक करने के लिए इनके पिता, इनके दादा सभी का योगदान रहा है। तो कई समाचार पत्रों के द्वारा इन्होंने लोगों को भी खुद भी जागरूक किया था, ठीक है। तो ये एक कवि थे, लेखक थे, यहाँ तक ये एक पत्रकार भी रहे हैं। रास बिहारी बोस ने इन्हें राजस्थान में क्रांति का आयोजन करने के लिए खरवा के ठाकुर गोपाल सिंह के पास भेजा था। तो सबसे पहले ये रास बिहारी बोस के संपर्क में आते हैं। ये उत्तर प्रदेश के थे और इन्हें बुलाया जाता है, ठीक है। तो ये खरवा के ठाकुर गोपाल सिंह के पास जो है वो गए थे। 1919 में वर्धा में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना इनके द्वारा की जाती है और इसके साथ ही वीर भारत सभा इसके संस्थापक भी माने जाते हैं।
विजय सिंह पथिक। तो वीर भारत सभा से जुड़ते हैं। 21 फरवरी 1915 को सशस्त्र क्रांति की योजना स्टार्ट होती है, लेकिन ये सब असफल हो जाती है। उसके बाद इसी वर्ष 1915 को विजय सिंह पथिक जो हैं, इनको टॉडगढ़ जेल, याद रखना है किस जेल में? टॉडगढ़ जेल में बंदी बनाकर रख लिया जाता है, लेकिन ये यहाँ से फरार हो जाते हैं और फरार होकर कहाँ जाते हैं? मेवाड़ चले जाते हैं। और यहाँ पर इनकी मुलाकात सीताराम दास से होती है और सीताराम दास के कहने पर ही ये बिजोलिया का किसान आंदोलन का नेतृत्व करते हैं, जिससे इनकी उपस्थिति जैसे ही होती है वैसे ही किसानों के अंदर उत्साह जो है वो भर जाता है। तो इस समय बिजोलिया में देखिए जो जागीरदार था वो लोगों से भारी कर जो है वो लेता था और उनसे जो जितनी भी बेगार ली जाती थी इसके विरुद्ध जो है अत्याचारों के विरुद्ध आवाज जो है ये उठाते हैं। तो 1913 में साधु सीताराम के नेतृत्व में बिजोलिया के किसानों ने अपना विरोध प्रकट करने के लिए भूमि से जो कर देने से इनकार कर दिया। उसके बाद 1916 में विजय सिंह पथिक जो हैं जुड़ जाते हैं बिजोलिया किसान आंदोलन से, ठीक है। और 1920 ईस्वी में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना करते हैं। हरि भाई किंकर के साथ विद्या प्रचारणी सभा से भी जुड़ते हैं। राजस्थान केसरी, नवीन राजस्थान, तरुण राजस्थान, इन समाचार पत्रों के माध्यम से इन्होंने राजस्थान के अंदर जन जागृति फैलाने का कार्य किया था। राजस्थान में बिजोलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व जो है विजय सिंह पथिक के द्वारा किया जाता है। 1921 में अजमेर से नवीन राजस्थान समाचार पत्र निकाला, जिसका नाम जो है वो बदल कर रख दिया तरुण राजस्थान, जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि नवीन राजस्थान का नाम बदलकर क्या रखा गया, तरुण राजस्थान। और ये समाचार पत्र जो है वो कहाँ से निकाला गया था? अजमेर से निकाला गया था। 1920 में राजस्थान सेवा संघ को अजमेर में ही स्थानांतरित कर दिया जाता है। अब देखिए इनकी एक बुक है, वो है what are the Indian states, ठीक है, जो कि देसी रियासतों पर लिखी गई थी। तो ये नाम जो है वो याद रखिएगा, बुक का एग्जाम में पूछा जा सकता है, what are the Indian states किसकी बुक है, तो विजय सिंह पथिक की बुक है। और मैंने आपको बताया ये कवि थे, लेखक थे, तो ये इनके जो एक उपन्यास था वो था अजय मेरू, ये याद रखना है। और कहानी संग्रह जो है पथिक प्रमोद, ये भी याद रखना है। इनके दादाजी इंद्र सिंह जी अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के खिलाफ शहीद हुए थे। तो ये मैंने आपको बता दिया था कि इन्हें राजस्थान में या पूरे देश में जन जागृति फैलाने का कार्य इन्होंने किया, तो ये प्रेरणा इन्होंने अपने दादाजी से, अपने पिता से ली थी। वीर भारत सभा का गठन जो है अजमेर में ही विजय सिंह पथिक के द्वारा किया गया था। तो ये था वीर तो ये था विजय सिंह पथिक, जो कि बिजोलिया किसान आंदोलन के संस्थापक, वीर भारत सभा के संस्थापक और इसके अलावा जो है राजस्थान सेवा संघ के संस्थापक जो है ये माने जाते हैं। और इनकी कई बुक उपन्यास जो हैं, जो मैंने आपको बताए हैं, इनके नाम भी आपको याद रखने हैं। और बिजोलिया किसान आंदोलन में सबसे अहम रोल जो है विजय सिंह पथिक ने निभाया था और इनके द्वारा जो है, इनके कई समाचार पत्र के द्वारा राजस्थान में जन जागृति फैलाने का कार्य इन्होंने किया था। नेक्स्ट देखिए, ज्वाला प्रसाद शर्मा। तो इनके बारे में दो महत्वपूर्ण लाइन है जो याद रखिएगा। 1931 में इनके नेतृत्व में अजमेर में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन संगठन बना। 1935 में अजमेर के एसपी प्राणनाथ डोगरा को मारने की योजना बनाई, लेकिन सफल नहीं हुए। ठीक है, तो क्या पूछा जाएगा ज्वाला प्रसाद शर्मा के बारे में कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक संगठन जो है वो कहाँ बना? अजमेर में बना। किसके नेतृत्व में? ज्वाला प्रसाद शर्मा के नेतृत्व में। कब बनाया गया? 1931 में। ठीक है, और इन्होंने अजमेर के किस एसपी को मारने की योजना बनाई थी? तो प्राणनाथ डोगरा को मारने की योजना बनाई थी। अगला है भोगीलाल पांड्या। तो इन्हें बागड़ का गांधी कहा जाता है। इनका जन्म 1904 में हुआ था और बागड़ सेवा मंदिर की स्थापना इनके द्वारा की गई थी। सेवा संघ का गठन भी भोगीलाल पांड्या ने किया था। तो ये कुछ चार लाइनें जो हैं इनके बारे में याद रखनी है। नेक्स्ट देखिए केसरी सिंह बारहट। विजय सिंह पथिक के बारे में आपको डिटेल में जानना था, उसके बाद केसरी सिंह बारहट जो है इनके बारे में बहुत अच्छे से जानना है। ये एक प्रसिद्ध कवि रहे हैं और एक क्रांतिकारी भी रहे हैं। इनका जन्म 1872 में शाहपुरा रियासत के देवपुरा नामक गांव में हुआ था। तो राजस्थान के जो प्रसिद्ध कवि हैं, क्रांतिकारी हैं केसरी सिंह बारहट, इनकी जन्मभूमि कहाँ रही है? शाहपुरा रियासत। ठीक है, और इनकी कर्म भूमि जो है, जहां इन्होंने बहुत कार्य किए, वो रही है कोटा। तो 1903 ईस्वी में वायसराय लॉर्ड कर्जन द्वारा आहूत दिल्ली दरबार में शामिल होने से रोकने के लिए उदयपुर के महाराणा फतेह सिंह को संबोधित करते हुए इन्होंने चेतावनी रा चुंगटिया नामक तेरह सोरठे या तेरह दोहे लिखे थे, जो उनकी अंग्रेजों के विरुद्ध भावना को व्यक्त करते थे। तो इसमें क्या था कि अंग्रेजों के विरुद्ध भावना जो है वो स्पष्ट अभिव्यक्त की गई थी कि अंग्रेजों के द्वारा कितने अत्याचार किए गए हैं। तो महाराणा को ये संबोधित करते हैं कि इन्हें दिल्ली दरबार में न जाने दिया जाए, इसके लिए ये चेतावनी रा चुंगटिया नामक तेरह सोरठे उनको सौंपते हैं। तो फतेह सिंह जो हैं इनकी बात को मान जाते हैं और ये दिल्ली दरबार में नहीं जाते हैं।
1910 में वीर भारत सभा की स्थापना की जाती है और इसका मुख्य उद्देश्य होता है राजस्थान के सभी वर्गों को क्रांतिकारी गतिविधियों से जोड़ना। ठीक है, तो क्रांतिकारी गतिविधियों के प्रसार के लिए वीर भारत सभा की स्थापना की जाती है। केसरी सिंह बारहट ने जोरावर सिंह और पुत्र प्रताप सिंह, तो उनके बेटे का क्या नाम है? प्रताप सिंह। और जा माता ईश्वरदान आसिया को रास बिहारी बोस के मास्टर अमीर चंद की सेवा में क्रांति का अनुभव और प्रशिक्षण के लिए भेजा था। तो इन्होंने जोरावर सिंह को, प्रताप सिंह को और जा माता ईश्वरदान आसिया को, इन तीनों को ही रास बिहारी बोस के जो मास्टर थे अमीर चंद, इनके यहाँ पर भेजा था प्रशिक्षण के लिए, ताकि क्रांति का जो अनुभव है जो इनको था अमीर चंद को, ये सारा अनुभव जो है किसको मिले? जोरावर सिंह को, इनके बेटे प्रताप सिंह को। ठीक है, ताकि वहां से ये जानकारी जो है, प्रशिक्षण जो है इतने अच्छे तरीके से लेकर आए और यहाँ पर जो क्रांति है उससे जुड़े। तो जोधपुर के एक धनी महंत होता है प्यारेलाल, इसकी ये हत्या करते हैं, जिसमें लक्ष्मीलाल, केसरी सिंह बारहट, नारायण सिंह, हीरालाल, जोरावर सिंह और त्रिवेणी दास लहरी, ये सभी मिलकर जो है इस व्यक्ति को लूटते हैं और इसकी हत्या कर देते हैं। ठीक है, तो इनके साथ जो है कौन-कौन शामिल थे वो याद रखना है, लक्ष्मीलाल, नारायण सिंह, हीरालाल, जोरावर सिंह, त्रिवेणी दास लहरी। ठीक है, ये नाम याद रखिएगा। और इन सभी को क्या होता है, 20 वर्ष की सजा हो जाती है। केसरी सिंह बारहट को बिहार के हजारीबाग जेल में रखा गया था। तो ये चीज आप लोग बहुत अच्छे से याद रखिएगा। विजय सिंह पथिक जो है उनको टॉडगढ़ जेल में रखा गया था, केसरी सिंह बारहट को हजारीबाग जेल में रखा गया था और इनकी मृत्यु जो है अगस्त 1941 में होती है। देश की स्वतंत्रता के लिए अपना सब कुछ जो है न्यौछावर करने वाले क्रांतिकारी जो है केसरी सिंह बारहट अगस्त 1941 में ये अंतिम सांस लेते हैं और इस दुनिया से विदा हो जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है कि इन्हें किस जेल में रखा गया था। नेक्स्ट देखिए जोरावर सिंह बारहट, इन्हीं केसरी सिंह बारहट के छोटे भाई हैं जोरावर सिंह बारहट। 1912 में दिल्ली में चांदनी चौक में लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंका जाता है। कई बार एग्जाम में ये पूछा गया है, जहां पर ऑप्शन आपको केसरी सिंह बारहट, प्रताप सिंह बारहट, जोरावर सिंह बारहट दे दिया जाता है। याद रखिएगा कि लॉर्ड हार्डिंग पर दिल्ली में चांदनी चौक में बम किसके द्वारा फेंका गया था? जोरावर सिंह बारहट के द्वारा फेंका गया था और आजीवन उसके बाद ये फरार रहे थे। उन्नीस सौ उनतालीस में निमोनिया से कोटा की अतरालिया हवेली में इनकी मृत्यु हो जाती है। इन्हें राजस्थान का चंद्रशेखर आजाद भी कहा जाता है। पूछा जा सकता है कि राजस्थान का चंद्रशेखर आजाद किसे कहा जाता है, तो जोरावर सिंह बारहट को कहा जाता है।
नेक्स्ट देखिए, इनके बेटे हैं केसरी सिंह बारहठ के प्रताप सिंह बारहठ, ठीक है। तो इनका जन्म भी कहाँ होता है? शाहपुरा में होता है। और हमने देखा केसरी सिंह बारहठ जो है वो भी यहीं के थे, शाहपुरा में उनका जन्म होता है। प्रताप सिंह बारहठ का जन्म अठारह सौ तिरानवे में शाहपुरा भीलवाड़ा में होता है। प्रताप सिंह बारहठ ने आरा हत्याकांड, महंत प्यारेलाल हत्याकांड इत्यादि में भाग लिया था। तो मैंने आपको बताया था केसरी सिंह बारहठ के समय में कि महंत प्यारेलाल जो हैं, जो कि एक धनी व्यक्ति था, इसको ये लोग लूटते हैं, जिसमें प्रताप सिंह बारहठ भी शामिल थे। 21 फरवरी 1915 को सशस्त्र क्रांति की योजना बनाई जाती है, जो कि असफल होती है। बनारस कांड के बाद देखिए हैदराबाद से जब ये बीकानेर जा रहे थे तो जोधपुर के पास आसरनाड़ा रेलवे स्टेशन पर जैसे ही उतरते हैं तो इन्हें स्टेशन मास्टर जो है धोखे से पकड़वा देता है और अंग्रेजों के हाथ में सौंप देता है, ठीक है। और जिस वजह से 1917 में जो बनारस षड्यंत्र अभियोग चलाकर इन्हें पांच साल की सजा हो जाती है और प्रताप सिंह को बरेली जेल में बंद कर दिया जाता है, जहां इन्हें कई यातनाएं जो हैं वो दी जाती हैं कि इनसे पूछा जाता है कि तुम्हारे कौन-कौन साथी हैं, इनका नाम बताइए, लेकिन अंत तक ये अपने साथियों का नाम नहीं बताते हैं। यहाँ पर अंग्रेज अधिकारी जो होता है क्लीवलैंड, क्लीवलैंड जो है इसके द्वारा प्रताप सिंह बारहठ को कई यातनाएं दी जाती हैं। यहाँ तक कि ये इन्हें जो कहते हैं कि क्लीवलैंड ने प्रताप से कहा कि तेरी माँ रोती है, तुझे याद करती है, अपने साथियों का पता बता दे तो तुझे छोड़ देंगे। तो यहाँ पर क्लीवलैंड जो है वो माँ का सहारा लेकर कहते हैं प्रताप सिंह से यदि साथियों का नाम बता देंगे तो उन्हें छोड़ देंगे। लेकिन प्रताप सिंह जो है इनका क्या जवाब होता है कि अगर माँ रोती है तो रोने दो, मेरी माँ को हंसाने के लिए हजारों माओ को मैं नहीं रुला सकता, ठीक है। और आखिरकार में किसी भी सहयोगी का ये पता नहीं बताते हैं प्रताप सिंह बारहठ, ठीक है। तो आखिरकार में 1918 के लगभग जब ये छोटी उम्र के ही थे, 22 वर्ष के ही थे, तो प्रताप सिंह जो है वो शहीद हो जाते हैं। और हार कर जो क्लीवलैंड था उसको ये कहना पड़ता है कि मैंने आज तक प्रताप सिंह जैसा युवक नहीं देखा है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हीरालाल शास्त्री। इनका जन्म जोबनेर के जयपुर में 1899 ईस्वी में होता है और यहीं पर ये अपनी शिक्षा जो है वो पूरी भी करते हैं, ठीक है। इनकी प्रारंभिक शिक्षा जो है वह जोबनेर में ही होती है और जयपुर के महाराज कॉलेज जो है यहाँ से ये ग्रेजुएशन भी करते हैं और हमेशा से ही परीक्षाओं में ये प्रथम श्रेणी जो है वो हासिल करते थे। और इनका देखिए बचपन से ही यही अभिलाषा थी कि गांव में जा जाकर ये दीन दलित जो होते हैं इनकी सेवा करें और सारा जीवन जो है यहाँ पर बिताएं, ठीक है। निवाई के वनस्थली ग्राम में जीवन कुटीर नामक संस्था की स्थापना की।
तो 1920 के लगभग जो है हीरालाल शास्त्री जो है, जो कि बचपन से ही ये संकल्प ले रखा था इन्होंने कि दीन दुखियों की जो है इनको सेवा करनी है, तो इस उद्देश्य से इन्होंने वनस्थली नामक पिछड़े गांव को एक चुना और जहां पर जीवन कुटीर की स्थापना की, ठीक है। और इन्होंने वहां सामाजिक जो कार्यकर्ता थे उनका एक दल जो है वह बनाया, उनको प्रशिक्षित किया और गांव के पुनर्निर्माण के लिए कार्यक्रम के लिए कई प्रयास किए। इनकी जो आत्मकथा है जो इन्होंने लिखी, ऑटोबायोग्राफी प्रत्यक्ष जीवन शास्त्र, याद रखना है हीरालाल शास्त्री के नाम में शास्त्री है तो यहाँ पर शास्त्र जो है वह शब्द है, याद रख पाओगे। इनकी आत्मकथा है प्रत्यक्ष जीवन शास्त्र और गीत है प्रलय प्रतीक्षा नमो नमो। टोंक में वनस्थली विद्यापीठ की स्थापना की जाती है जिसमें महिलाओं को शिक्षा जो है देने की बात ये करते हैं, ठीक है। याद रखना है वनस्थली विद्यापीठ की स्थापना जो है किसके द्वारा, पंडित हीरालाल शास्त्री के द्वारा की जाती है। और 1940 में हीरालाल शास्त्री प्रजामंडल के अध्यक्ष जो है वो निर्वाचित होते हैं, ठीक है। 1942 में देखिए एक जेंटलमैन एग्रीमेंट होता है जो किस किस के बीच में होता है, ये होता है हीरालाल शास्त्री और प्रधानमंत्री सर मिर्जा इस्माइल के बीच में होता है। इस एग्रीमेंट में देखिए मैंने आपको पहले भी बताया था, प्रजामंडल आंदोलन जब पढ़ाया था कि इसमें प्रजामंडल को राज्य में शांतिपूर्ण ढंग से जो है चलाने के लिए स्वतंत्रता होगी, ऐसा यहाँ पर शर्तें रखी जाती हैं। जनता को उत्तरदायी शासन देने के लिए राज्य जो है वो जल्दी से ही कार्रवाई करेगा और महाराजा के विरुद्ध किसी प्रकार की कार्रवाई यहाँ पर नहीं की जाएगी, ऐसा इसमें कहा जाता है इस एग्रीमेंट में, ठीक है। जयपुर रियासत में देखिए प्रतिनिधि सरकार बनने पर हीरालाल शास्त्री जो हैं इनको मुख्यमंत्री का कार्यभार सौंपा जाता है और 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को जब राजस्थान राज्य का निर्माण हुआ था तो वहां सबसे पहले मुख्यमंत्री बनते हैं हीरालाल शास्त्री। तो हमने हीरालाल शास्त्री के बारे में बहुत सारी बातें जो हैं वो पहले पढ़ी थी, आप लोगों को मैंने पहले बताई थी। और 1974 के लगभग इनका जो है वो देहांत हो जाता है। तो ये एक बहुत ही दूरदर्शी और जनप्रिय नेता जो है वो रहे थे और इनके विचार जो है वो बहुत ही सच्चे थे और ये एक समाज सेवी थे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अर्जुन लाल सेठी, इनका जन्म 1880 ईस्वी में जयपुर के एक जैन परिवार में होता है। आईसीएस परीक्षा पास ये करते हैं लेकिन नौकरी नहीं करते हैं। देखिए जो भी जयपुर के महाराजा थे सवाई माधव सिंह सेकंड, इन्होंने राज्य का प्रधानमंत्री बनाने की पेशकश की थी इनके सामने कि आपको राज्य का प्रधानमंत्री बना दिया जाएगा, लेकिन इनका राष्ट्र के प्रति इतना अधिक प्रेम था कि इन्होंने इनकार कर दिया। और क्या कहा, इन्होंने कहा कि मैं राज्य की नौकरी करूंगा तो अंग्रेजों को भारत से कौन निकालेगा। तो ये शब्द जो है इनके द्वारा कहे गए थे, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में। जयपुर में वर्धमान पाठशाला नाम से स्थापना की जाती है इनके द्वारा और इस पाठशाला में चार विद्यार्थी जो हैं वो होते हैं विष्णु दत्त, जोरावर सिंह बारहट, प्रताप सिंह बारहट और यहाँ पर मास्टर होते हैं अमीर चंद, ठीक है। और 1913 में बिहार के आरा के निमेज गाँव में एक जैन मंदिर पर डकैती जो है इन लोगों के द्वारा डाली जाती है, लेकिन यहाँ से धन प्राप्त नहीं होता है। तो यहाँ पर जो शिक्षा है इस स्कूल में दी जाती थी कि किस तरीके से देश की जो है वो सेवा की जाए, क्रांति का व्यवहारिक अनुभव जो है वो कैसे प्राप्त हो, ठीक है। तो इस तरीके से जो है अमीर जो लोग थे जो कि बुरे होते थे, इनको लूटना और गरीब लोगों की सहायता करना, ये उद्देश्य जो है इस स्कूल का होता था। तो यहाँ मास्टर अमीर चंद ने 1913 में बिहार के आरा के निमेज गांव में एक जैन मंदिर पर डकैती डाली, लेकिन यहाँ से धन प्राप्त नहीं हुआ। और 1912 में लॉर्ड हार्डिंग पर जोरावर सिंह बारहट द्वारा जो है वो बम फेंका गया था, ये मैंने आपको पहले बता दिया था। तो दोनों घटनाओं का जो अभियुक्त है वह अर्जुन लाल सेठी को बनाया गया था। और ये जो लूटा गया था जैन मंदिर को, ये वाली घटना और जोरावर सिंह बारहट द्वारा जो दिल्ली के चांदनी चौक पर लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंका गया था, ये सभी घटनाएं के अभियुक्त अर्जुन लाल सेठी को बनाया गया था। मद्रास की वेलूर जेल में अर्जुन लाल सेठी को रखा गया था। 1920 में जेल से ये रिहा हो गए थे। कई बार एग्जाम में जेल का देखिए पूछा गया है, याद रखिएगा किसे किस जेल में बंदी बनाया गया था। पुणे रेलवे स्टेशन पर बाल गंगाधर तिलक ने इनका स्वागत किया। इसका मुख्यालय अजमेर को बनाया गया। ख्वाजा साहब की दरगाह में बच्चों को ये उर्दू पढ़ाने लगे थे और अजमेर में ही इनकी मृत्यु हो जाती है। तो पहले इन्हें जब वेलूर जेल में इन्हें रखा गया था, उसके बाद इन्हें जेल से रिहा कर दिया। तो यहाँ से ये बाल गंगाधर तिलक के संपर्क में आते हैं और यहाँ अजमेर में ही रहने लग जाते हैं और फिर यहीं से जो है वो अपनी कमान जो है वो संभालते हैं और यहीं पर बच्चों को उर्दू पढ़ाना स्टार्ट कर देते हैं। अंत में इनकी मृत्यु भी अजमेर में ही होती है। अब देखिए इनकी महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं स्त्री मुक्ति, महेंद्र कुमार और शुद्ध मुक्ति। याद रखना है, स्त्री मुक्ति, महेंद्र कुमार, शुद्ध मुक्ति किसकी पुस्तकें हैं? अर्जुन लाल सेठी की पुस्तकें हैं। अब नेक्स्ट करेंगे राम नारायण चौधरी। तो ये नाम से भी आप लोग परिचित हैं। इनका नाम हमने कहाँ पढ़ा था? ये नाम हमने किसान आंदोलन के तहत पढ़ा था, बेंगू किसान आंदोलन में, ठीक है। तो बेंगू किसान आंदोलन वही जिसमें हमने देखा था कि जो विजय सिंह पथिक हैं, इनके आदेश से राम नारायण चौधरी जो हैं किसानों का यहाँ नेतृत्व करते हैं बेंगू में, ठीक है। और यहाँ पर जो ठाकुर था, कौन था वो आपको याद आया होगा, थोड़ा सा रिवाइज करा देती हूँ कि यहाँ का जो ठाकुर था अनूप सिंह था और जो कि किसानों पर बहुत सारे लागतें जो है उसने लगाई हुई थी, तिरपन चौवन लागतें लगाई थी, जिससे कि किसान जो है वो परेशान थे और उन्होंने लागत देने से भी मना कर दिया था। जिसके बाद जो है अनूप सिंह और किसानों के बीच में आपसी समझौता होता है, जिसे मेवाड़ सरकार और रेजिडेंस ने मानने से मना कर दिया था और सरकार ने जाँच के लिए ट्रेंच आयोग जो है उसको भेजा और उसने क्या किया था, यहाँ पर आकर किसानों पर गोलियाँ चलाई थी, यहाँ बहुत सारे गाँवों में जो घर थे उनको जला दिया था और दो किसान जो कि याद रखने थे, रूपा जी और कृपा जी धाकड़, वो तो वहीं पर मारे जाते हैं, कई किसान घायल भी हो जाते हैं। अंत में प्रशासन को झुकना पड़ता है और जो तिरपन चौवन लागतें थी उनमें से कुछ लागतों को कम करना पड़ता है या समाप्त ही करना पड़ता है, ठीक है। तो ये था बेंगू किसान आंदोलन से संबंधित रामनारायण चौधरी। तो देखिए नोट्स में है कि जन्म इनका अठारह में हुआ था, नीम का थाना सीकर जिले में, और राजस्थान सेवा संघ जिसकी स्थापना विजय सिंह पथिक ने की थी, तो रामनारायण चौधरी जो है इससे आकर जुड़ते हैं। बेंगू किसान आंदोलन के नेतृत्व करता है रामनारायण चौधरी। राजस्थान केसरी, तरुण राजस्थान, नवीन राजस्थान, इन समाचार पत्रों का संपादन रामनारायण चौधरी ने किया था और इन्हीं समाचार पत्रों के द्वारा विजय सिंह पथिक ने राष्ट्रीय चेतना जो है लाने का प्रयास किया, राजस्थान के लोगों में जन जागृति लाने का प्रयास किया था। इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक है, देखिए कौन सी है, बीसवीं सदी का राजस्थान, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। बीसवीं सदी का राजस्थान नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी हुई है, राम नारायण चौधरी के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट व्यक्तित्व है पंडित अभिन्न हरि। पंडित अभिन्न हरि का जन्म कोटा में 1905 ईस्वी में हुआ था। कल्प वृक्ष व कर्मवीर पत्र का इन्होंने संपादन किया था। इसके अलावा देखिए अजमेर से इन्होंने रणभेरी पत्र निकाला था और कोटा से लोक सेवक पत्र निकाला था। और इनका नाम जो है वो याद रखिएगा, हमने ये भी पढ़ा था कि कोटा प्रजा मंडल की स्थापना में पंडित अभिन्न हरि ने अपना योगदान दिया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए सूरज प्रकाश, जिनको पापा पापा कहकर भी बुलाया जाता है, ये मतलब इनको कहा जाता था पापा। इनका जन्म जो है 1921 ईस्वी में हुआ था। इन्होंने वैज्ञानिक बालक अखबार निकाला और जय नारायण व्यास के सहयोगी के रूप में जाने जाते हैं। अब देखिए यहाँ पर इनके संबंध में दो ही क्वेश्चन जो हैं वो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि एक तो ये कि सूरज प्रकाश जो है इन्हें क्या कहकर पुकारते थे, तो इन्हें पापा कहकर पुकारते थे और इनके द्वारा जो अखबार निकाला गया था वो था वैज्ञानिक बालक अखबार, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब देखिए मैंने आपको जो भी महत्वपूर्ण व्यक्तित्व थे उनके बारे में बहुत अच्छे से आप लोगों को बता दिया है। हालाँकि आप लोगों के Syllabus में अलग से नहीं दिया हुआ है ये टॉपिक, लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि इनके व्यक्तित्व के बारे में आप लोगों से एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्योंकि अठारह की क्रांति देख लो, चाहे किसान आंदोलन देख लो, प्रजामंडल आंदोलन देख लो, तो वहां पर इन लोगों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। तो इस वजह से इनके बारे में भी अलग से पूछा जा सकता है। और एक और नाम था अमरचंद बाठिया का, उनका नाम भी हम देख चुके थे कि अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति होती है राजस्थान में तो पूरी धन संपत्ति जो है ये आजादी की लड़ाई में अपनी लगा देते हैं और अमरचंद बाठिया को क्या कहा जाता है, राजस्थान का भामाशाह कहा जाता है, ठीक है। और अमरचंद बाठिया कहाँ के थे, बीकानेर के। तो इतना आप याद रख लीजिएगा। तो इस तरीके से ये टॉपिक जो है वो कंप्लीट होता है।